हेलो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँगी अगर आप लोग अपने फोन पर एक नया नंबर सेव करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने फोन पर जो contact का application है उसको open कर लेना है open करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से यह जो plus का icon आ रहा है वहाँ पे आपको click करना है तो सबसे पहले आपको name का option आता है तो यहाँ पे आपको name लिख लेना है इस तरीके से मैं लिख लेता हूँ उसके बाद यहाँ पे आपको उसके नीचे में आपको company name लिखने को बोला जाता है तो यह सारी चीज़े आप लिख सकते हैं title डाल सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको अपना phone number डाल देना है जो कि आपका phone number है ओके तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर डाल दीजिए तो यहाँ पर डाल देना है उसके बाद दोस्तो आपके नीचे में जो है आपको email id भी add करने को बोला जाएगा तो आप लोग यहाँ पर email id भी डाल सकते हैं अगर आप save करना चाहते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो है right का icon आता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उपर की और तो यहाँ पर आपको click करना है जैसे ही आप लोग यहाँ पर click करेंगे तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe भी कर लिजिए तो चलिए गाईज मिलते हैं नेस्ट वीडियो में